India News के साथ जुड़ चुके हैं आप और मैं हूं आपके साथ स्वाति ठाकुर। बात करेंगे Shraddha Murder Case को लेकर। Shraddha Murder Case एक ऐसा केस जो बंद होने का नाम ही नहीं ले रहा है। हर दिन इस केस पे कोई ना कोई नया खुलासा हो जाता है, क्योंकि केस भी इतना ही ज्यादा संगीन है। जिसने भी shraddha की हत्या के बारे में सुना उसके रोंगटे खड़े हो गए। इस केस ने पूरे देश का दिल दहला दिया। थोड़ी सी केस पर अगर नजर डालें, बाकी बात विस्तार में करेंगे। Shraddha Murder Case जहां पर लिव इन रिलेशनशिप में shraddha और उसका पार्टनर aftab रहते थे। पहले तो aftab ने ये बताया कि shraddha उस पर शादी का बहुत ज्यादा प्रेशर डाल रही थी, लेकिन शादी का प्रेशर डालते डालते आपसी दोनों में झगड़े होना शुरू हुए। बात है 18 मई की, जब shraddha की हत्या कर दी गई। shraddha की हत्या और किसी ने नहीं बल्कि उसी के लिव इन पार्टनर aftab ने की। पहले aftab ने उसके साथ झगड़ा किया, फिर उसे बेड पर धक्का दिया और धक्का देने के बाद उसका गला दबाकर उसे मार दिया। इस हत्या के बाद aftab ने अपना जुर्म को छुपाने के लिए, या शायद कह सकते हैं कि इस घिनौनी हरकत करने के लिए, उसने shraddha के 35 टुकड़े कर दिए। उन टुकड़ों को मेहरौली के जंगलों में, दिल्ली के कई अलग-अलग जगहों पर फेंक दिया। बताना चाहेंगे आपको कि aftab और shraddha दोनों छतरपुर में एक घर में रहते थे, दोनों लिव इन रिलेशनशिप में रहते थे। aftab ने जब ये जुल्म किया, उस जुल्म को सुनने के बाद हर किसी की रूह कांप गई। aftab को अब पुलिस ने हिरासत में भी ले लिया है और aftab इस वक्त जो है तिहाड़ जेल में है। सवाल ये उठ रहे हैं कि आखिर aftab तिहाड़ जेल में क्या-क्या कर रहा है। इसके जवाब हम आपको देंगे। आपको बताना चाहेंगे कि aftab इस वक्त तिहाड़ जेल में दिन रात उम्मीद करता है कि वो बाहर आ जाए। aftab इतना चालाक है, पहले तो बहुत, अ, एक दमदार आवाज में कहता था कि साबित करके दिखाओ मैंने shraddha का कत्ल किया, क्योंकि जो भी सबूत थे वो अहम जो सबूत थे वो नहीं मिल रहे थे। सबूत जैसे कि वो वेपन जिससे shraddha के टुकड़े किए गए, या फिर वो कपड़े shraddha के खून से भरे हुए, ऐसे कई सारे सबूत थे जो नहीं मिल रहे थे। लेकिन अब एक अहम सबूत ऐसा पुलिस के हाथ लगा कि अब aftab को कोई भी नहीं बचा सकता है। जो aftab जो shraddha के जो हड्डियां अलग-अलग जगहों पर फेंकता था और मेहरौली के जंगलों से जो पुलिस को shraddha की हड्डियां मिली थी, उन हड्डियों का जब डीएनए टेस्ट हुआ तो वो डीएनए टेस्ट shraddha के पिता के साथ मैच कर गया और अब aftab को कोई नहीं बचा सकता है। aftab पर अगर थोड़ी सी बात करें तो aftab अब एक वक्त का खाना खाने लगा है। सोचिए, aftab का वजन पूरी तरह से गिर गया है। aftab जो है, सूत्रों के हवाले से ये खबर भी सामने आई है कि aftab जेल में बात सुन के कि shraddha और उनके पिता का डीएनए मैच कर गया shraddha की हड्डियों के साथ, aftab बेहोश हो गया।
अब उस काली कोठरी में बंद वो बार बार कहता है कि इससे तो अच्छा है मुझे सजाए मौत दे दी जाए। वो वहां पर जो रहे उनसे बात करता है, पुलिसकर्मियों से बात करता है, कहता है इससे अच्छा है मुझे मौत दे दी जाए। एक वक्त का खाना खाने लगा है आफ़ताब। पहले तो उसके चेहरे पर कोई शिकन नजर नहीं आती थी, लेकिन अब आफ़ताब घबरा रहा है। आफ़ताब उस अंधेरे को देख रहा है, उस अंधेरे की तरफ बढ़ता ही जा रहा है। बार बार पूछता है कि मैं कहाँ हूं, मैं कब बाहर जाऊंगा। और अब उसकी चालाकी तो देखिए कि आफ़ताब ने अपनी जमानत की अर्जी तक डाल दी है। बाहर आने के लिए बेताब हो रहा है आफ़ताब। वो सोच नहीं पा रहा है, वो समझ नहीं पा रहा है कि जितना संगीन, जितना घिनौना उसने जुल्म किया है, उस जुल्म के बाद उसका बचना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। अब इस नामुमकिन को वो संभव करने की कोशिश कर रहा है, इससे बार बार जमानत डाल रहा है। लेकिन आफ़ताब जो है, वजन उसका गिर गया है। फिर से आपको बता दें, खाना जो है वो कम खाने लगा है। हालांकि उसके पॉलीग्राफी टेस्ट हुए, उसके नार्को टेस्ट हुए, कई सारी बातें उसमें भी सामने आई, लेकिन आफ़ताब को अब सजा से कोई नहीं बचा सकता है। डर गया है आफ़ताब, बार बार जेल की सलाखों के पास आता है भागता हुआ, वहां पर टक्कर मार के बोलता है कि मुझे यहां से बाहर निकालो। आफ़ताब को अब कोई भी नहीं बचा सकता है, ये बात साफ हो चुकी है। अब आफ़ताब की सजा को लेकर लगातार सवाल उठ रहे। आज उसकी जमानत की अर्जी थी, आज उसे कोर्ट भी लेके गए थे, लेकिन आफ़ताब जब पुलिस वालों से कहता है कि मुझे बाहर जाने दिया जाए क्योंकि वो बाहर आना चाहता है, तो पुलिस वाले तो उसे सीधा कहते कि भाई अगर तुम बाहर गए तो बाहर तो लोग तुम्हें मारने के लिए बैठे हैं, तो तुम अंदर ही सही हो। आफ़ताब पूरी तरह से घबरा चुका है और आफ़ताब को अब कोई नहीं बचा सकता है, क्योंकि बड़ा पुख्ता सबूत पुलिस के हाथ लगा है, जहां पर मेहरौली के जंगलों से जो हड्डियां मिली थी वो हड्डियां अब shraddha के पिता के साथ उनका डीएनए मैच कर गया है। ये एक बड़ा अहम पुख्ता सबूत है, जहां पर 35 टुकड़े आफ़ताब ने shraddha के किए थे, उन्हें कई अलग अलग जगहों पर फेंका, फ्रिज में कई दिनों तक वो टुकड़े रखे, जिसके बाद उसे वो फेंकता रहा। बड़ा प्लानिंग करके काफी शातिर तरीके से shraddha का मर्डर किया था आफ़ताब ने, और इस मर्डर ने पूरे देश का दिल दहला दिया था। लेकिन अब अब आफ़ताब को कोई नहीं, चाहे वो जितनी भी चालाकी कर ले, चाहे वो जो भी षड्यंत्र रच ले बाहर आने के लिए, लेकिन अब उसे कोई नहीं बचा सकता है। मैं इसी तरह की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।